नमस्कार and welcome you all to study IQ. मैं हूं prashant dhawan. Now recently United States of America की तरफ से भारत के सपोर्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट आई है कि Arunachal Pradesh इंडिया का इंटेग्रल पार्ट है। यहां पर आप देख पाओगे Arunachal Pradesh is an integral part of India. USA ने एक ऐसे टाइम में कहा है जहां पर भारत और चीन के बीच में जो टेंशन्स हैं ये लगातार बढ़ रही हैं और ये जो टेंशन्स हैं इनका मेन रीजन ये है कि इंडिया ने सेला टनल कंप्लीट कर दी है। इस टॉपिक पर बाय the way मैंने एक अलग से वीडियो आपके लिए बनाई थी। ये जो मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ ये एक कंटिन्यूएशन की वीडियो है। इससे पहले आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि चाइना ने विरोध किया था जब पीएम मोदी Arunachal Pradesh में गए थे, सेला टनल को इनॉग्रेट किया था। उस वक्त चाइना ने कहा था कि इंडिया के पास कोई हक नहीं है कि भारत Arunachal Pradesh को डेवलप करे। नाउ भारत सरकार ने इस इशू को लेकर चाइना को एक प्रॉपर रिप्लाई दिया, मगर उसके बाद हमने देखा कि चाइना की जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उन्होंने वापस ये बात दोहरा दी अपनी तरफ से कि Arunachal Pradesh चाइना का पार्ट है। अब उसके बाद हमने देखा है कि USA में एक स्पोक्समैन से जब ये पूछा गया, सरकारी स्पोक्समैन से ये पूछा गया कि Arunachal Pradesh को लेकर USA का क्या स्टांस है, तो ये जवाब आया USA की तरफ से।
The United States recognizes Arunachal Pradesh as Indian territory, and we strongly oppose any unilateral attempts to advance territorial claims by incursions or encroachments, military or civilian, uh, across the line of actual control.
Now USA के जो रिमार्क्स हैं ये चाइना को चुभे हैं और जैसे ही USA ने ओपनली इंडिया का समर्थन किया Arunachal Pradesh को लेकर, चाइना ने कहा कि ये फर्मली अपोज करते हैं US remarks on Arunachal Pradesh. Maximum इनकी स्टेटमेंट यही आई है क्योंकि इसके आगे ये कुछ कह नहीं पा रहे थे। बट आपके माइंड में एक क्वेश्चन आएगा कि यूएस ओपनली ये तो कहता है कि Arunachal Pradesh भारत का पार्ट है, मगर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और जो Aksai Chin का रीजन है जो चाइना कब्जा के बैठा है उसके बारे में यूएस कुछ क्यों नहीं कहता। देखो सबसे पहले तो ना मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि यूएस गवर्नमेंट का जो ऑफिशियल मैप है इंडिया का, एक्चुअली ना सिर्फ इंडिया का पूरी दुनिया का, वहां पे इंडिया को, इंडिया की जो बॉर्डर है उसको ये लोग कैसे देखते हैं। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे ये है वर्ल्ड मैप USA के पर्सपेक्टिव से। मैं यहाँ पर इंडिया का जो ऑफिशियल मैप है, जो एक्चुअल मैप है इंडिया का, ये भी अलग से आपको दिखाऊंगा ताकि आपको याद रहे कि ये एक्चुअल मैप है इंडिया का, मगर USA दुनिया को ऐसे देखता है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे जो इंडिया का मैप है ना, अकॉर्डिंग टू द यूएस, ये देखो इसको ये लोग कहते हैं United States Central Intelligence Agency map, ये 2015 जनवरी के महीने में पब्लिश किया गया था। आप नोट करो, Arunachal Pradesh को यूएस ऑफिशियली अपने वर्ल्ड मैप में इंडिया का पार्ट दिखाता है, मगर Aksai Chin को ये लोग दिखाते हैं एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी, और सेम केस आपको मिलेगा पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और इंडियन साइड के कश्मीर का। ये लोग कहते हैं कि ये जो रीजन है ये भी डिस्प्यूटेड है। अब यहाँ पे ना मैं आपको बता दूं, देखो पीओके और जो देखो कश्मीर का जो इशू है ना वो अलग से डिस्कस करना पड़ेगा। वहाँ पे USA की पोजीशन ये क्यों है उसको लेकर एक कंप्लीटली डिफरेंट आपको चैप्टर चाहिए होगा। मगर Aksai Chin को लेकर ना बिल्कुल बहुत सारे इंडियंस एक सही सवाल पूछ रहे हैं, बहुत सारे जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट अब ओपनली ये सवाल पूछते हैं कि यूएस Arunachal Pradesh को लेकर तो क्लियर है, मगर Aksai Chin को लेकर USA का स्टांस इतना अजीब सा क्यों है? क्योंकि देखो मैं आपको ये बता दूं, यूएस कई बार इस बात को लेकर रेजोल्यूशन पास कर चुका है, स्टेटमेंट्स दे चुका है कि ये लोग मानते हैं मैकमोहन लाइन को। आपको पता होगा ब्रिटिश एम्पायर के टाइम में एक लाइन, एक बॉर्डर ड्रॉ करी गई थी भारत और उस वक्त तिब्बत के बीच में, जिसको कहा जाता है मैकमोहन लाइन। मैकमोहन लाइन के हिसाब से जो ये इंडिया की बॉर्डर है ना चाइना, तो यूएस काफी बार इस बॉर्डर को सपोर्ट करता है। मगर अजीब बात देखिए, साथ ही साथ ये लोग अपने ऑफिशियल मैप में Aksai Chin को एक डिस्प्यूटेड एरिया दिखाते हैं और टाइम आ चुका है कि इंडिया ये इशू USA के साथ रेस करे कि Aksai Chin मैकमोहन लाइन के हिसाब से, जिस लाइन को आप ही कहते हो कि ये बिल्कुल प्रॉपर इंटरनेशनल बाउंड्री है बिटवीन इंडिया एंड चाइना, तो उस हिसाब से Aksai Chin को भी ना अपने मैप में इंडिया का पार्ट दिखाओ और जिस तरीके से Arunachal Pradesh के इशू को लेकर हमारा सपोर्ट करते हो, चाइना के अगेंस्ट ये स्टेटमेंट भी दो कि Aksai Chin वेकेट करे ताकि इंडिया का झंडा वापस Aksai Chin में लहरा सके। ये एक बहुत ही ज्यादा लेजिटिमेट सही डिमांड होगी भारत की। मगर यही यहाँ पे प्रॉब्लम आती है USA की। एक तरफ ये इस टाइप की स्टेटमेंट देते हैं जिससे एक बार को इंडिया में कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है towards US, but at the same time ना हम लोग ये भी देखते हैं कि USA में पन्नू को लेकर, आपको पता होगा पन्नू जो काफ़ी बार इंडिया के अगेंस्ट ओपनली स्टेटमेंट्स दे चुका है यूएस की धरती पे खड़ा होकर, रिसेंटली USA ने आरोप ये लगाया है कि इंडिया की तरफ से एक असासिन भेजा गया था, एक एजेंट भेजा गया था जो पन्नू को मारने के लिए आया था USA में। उसने किसी को पैसे भी दिए, हिटमैन को पैसे भी दिए पन्नू को मारने के लिए, और आज के समय USA के हिसाब से वो इंडियन एजेंट जेल में है। तो अब उस इशू को लेकर यूएस इंडिया पे क्या प्रेशर डालेगा ना, इस पर रिसेंटली वॉशिंगटन डीसी में एक डिस्कशन हो रहा था और एक बार को डिस्कशन में ना इंडिया पे प्रेशर डालने के लिए सैंक्शंस की बात की गई। ये जो छोटी सी क्लिप है ये मैं चाहता हूं आप देखें।
This is not Pakistan related per se, but it is your area of responsibility. So I want to ask also about India. Um, I know the administration is looking at accountability uh, for the alarming allegations that a government of India official was connected to a murder for hire plot targeting a Sikh American here on American soil in New York City. Uh, the administration, of course, recently placed sanctions on more than 500 individuals relating to the killing of Alexei Navalny in Russia on Russian soil. So my question is, are any similar sanctions on tra- or travel bans being considered for those who we believe may be responsible for the attempted murder of Mr. Pannun?
ना अभी आपने सुना, ये कह रहे हैं कि अलेक्सी नवेल्नी की जो मौत हुई थी रशिया में, इनके बारे में मैं आपको बता चुका हूं पहले पुतिन की वीडियो में कि अलेक्सी नवेल्नी कौन थे, रशिया की जेल में कैसे उनकी मौत हुई। तो ये यूएस ऑफिशियल यहाँ पर कह रहे हैं कि नवेल्नी की मौत के बाद USA ने बहुत सारे सैंक्शंस लगा दिए रशिया पर। क्या ऐसे सैंक्शंस और ट्रैवल बैन हम इंडिया पर भी लगा दें? आप ये सोचो, ये इनकी सोच है।
ये सोच हटने में टाइम लगेगा। और फनी बात देखिए, जब ये ऑफिशियल ने इस इशू पर बात करनी स्टार्ट करी ना, तो इसने कहा था कि ये पाकिस्तान रिलेटेड इशू नहीं है, ये इसको इसलिए कहना पड़ा क्योंकि इंडिया के बारे में डिस्कशन हो ही नहीं रहा था, डिस्कशन हो रहा था पाकिस्तान में रीसेंट इलेक्शंस के बारे में, उसमें भी ना इन्हें पन्नू का इशू ऐड करना पड़ा। और ये इस आदमी ने यहाँ पर ये कह दिया कि इंडिया पर सैंक्शंस और ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस कब हम लगाएंगे। हालांकि इसके रिस्पॉन्स में डोनाल्ड लू ने ये कहा कि हम इंडिया को अकाउंटेबल ठहराने की कोशिश करेंगे, जो भी प्लॉटर्स थे यहाँ पे उनको अकाउंटेबल ठहराने की कोशिश करेंगे। कुछ सैंक्शंस की बात से ये दूर रहे क्योंकि इनको पता है कि यूएस कहीं से भी इंडिया पे सैंक्शंस लगाना अफोर्ड नहीं कर सकता, स्पेशली पन्नू के केस में। बट मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि कितने सारे डिफरेंसेस अभी भी एग्जिस्ट करते हैं इंडिया यूएस के बीच में। हाँ बिल्कुल, देखिए जो Arunachal Pradesh की जो स्टेटमेंट है ये देखकर एक बार को कॉन्फिडेंस आता है इंडिया यूएस रिलेशंस में, मगर कई और एरियाज हैं जहां पर यूएस को अपनी जो थिंकिंग है ये ठीक करने की आवश्यकता है। और एक्चुअली मैं आप सब लोगों को कहूंगा, में से बहुत सारे लोग इंस्टाग्राम, ट्विटर बहुत कुछ यूज़ करते हैं, आप धीरे धीरे अपने डिस्कोर्स में ये बात लाना स्टार्ट करिए कि अगर USA मैकमोहन लाइन को मानता है तो Aksai Chin यूएस अपने मैप्स में इंडिया का पार्ट क्यों नहीं दिखाता। बहुत ही लेजिटिमेट प्रॉपर डिमांड है। आप लोग धीरे धीरे, मैं ये नहीं कह रहा कि अचानक से लिख दो ट्विटर पे एक ट्वीट करके आगे थक गए, नहीं, आप धीरे धीरे इस इशू पर ना डिस्कशंस डिमांड करिए और वीडियोस डिमांड करिए और जगह, और कोशिश करिए कि इवेंचुअली इस पर आर्टिकल्स पब्लिश हो और ये बात हो सके एक दिन तो टॉप लेवल पर भी जाए कि why is US not considering Aksai Chin as a part of India. ये बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया यूएस रिलेशंस के लिए कि US proper map of India को रिकॉग्नाइज करे और उसको सपोर्ट करे, तभी इंडियंस में एक जेन्युइन ट्रस्ट आ पाएगा टुवर्ड्स अमेरिकन्स। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, क्वेश्चन का आंसर आप सब लोग करोगे कमेंट सेक्शन में कि हाल ही में रिलीज हुई वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के हिसाब से लगातार सातवीं बार दुनिया का सबसे खुश देश कौन सा है। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन यूक्रेन, ये ऑप्शन किसने लिखी है, Ukraine, really, Ukraine, Iceland, Finland या फिर स्वीडन। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं पूरी कोशिश करूंगा कि हार्ट मिल जाए ताकि बाकी लोग भी सही आंसर समझ। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि study iq की होली सेल स्टार्ट हो चुकी है, प्राइसेस में एक ह्यूज ड्रॉप देखने को मिला है, तो ये बेस्ट टाइम है study iq के कोर्सेज परचेज करने का। आपको सिंपली क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको ये लिंक मिल जाएगा, ये लिंक पे यहाँ पे आपको करना है क्लिक और फिर आपके सामने खुल जाएगा ये पेज और यहाँ से आप यूपीएससी कोर्स परचेज कर सकते हैं जो प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों पार्ट में आपका साथ देगा। study iq के देखिए कोर्स में खास बात ये होती है, आपका प्रीलिम्स क्लियर हो गया, मेंस में आप पहुंच गए, मेंस के लिए आपको दिल्ली में study iq इनवाइट करेगा, आपको एकोमोडेशन, आपका जो खर्चा है study iq उठाएगा और उसके बाद इंटरव्यू तक आपको पहुंचाने की कोशिश की जाएगी बाय study iq. तो एक पूरा कॉम्प्रहेंसिव कोर्स है ये, सिर्फ ऐसा नहीं है कि बस प्रीलिम्स तक आपका साथ देगा, prelims to interview, that is why it is called P to I course. और जो यहाँ पे प्राइस लिखा है चौंतीस हजार का, ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर क्लिक करिए थ्री ऑफर्स पर और यहाँ पे आपको दिख जाएगा एंटर कूपन कोड।
इस जगह पे अगर आप डालेंगे पी डी टेन तो प्राइसेस गिरना शुरू हो जाएंगे। सीधा बाईस हज़ार रुपये में आप ये कोर्स कर सकते हैं परचेस। ये कोर्स आपका तीस महीने तक वैलिड रहेगा। So this is the best time to buy this course. अभी होली का डिस्काउंट भी चल रहा है। Use the code P D ten and save money. और इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.